इटली की प्रधान मंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को तीसरी बार सरकार बनाने के लिए बधाई दी इटली की प्रधान मंत्री जॉर्जे मेलूनी ने पीएम मूधी को बढ़ाई देते हुए कहा कि नई चुनावी जीत पर और अच्छे काम के लिए मेरी हर दिक्षुप काम नहीं अभी उनके पास मजॉरिटी नहीं आई ये है क्रिडिबिलिटी इसे बोलते हैं कि दुनिया आपके साथ हर कीमत पे चलना चाहती है ये भारत कैसा मुल्क है यार इसको पता ही ये लेक्षिन कैसे करवाने हमसे सीखे तो अवान जो है उसमें अपना ट्रस्ट जिसमें शो करना था वो कर दिया और उसने किस में किया उसने बीजेपी में किया उसने नरेंदर मूदी के अलाइंस में किया चांद पे मुदी ले गया हिंदोस्तान को जी ट्विटी का समित होस्ट उसने कर दिया है मतलब कि हिंदोस्तान को एक इंटरनेशनल लेवल पर बहुत एज़ मिले है इस दो टेनियोर्स भरत में अलेक्शन हो चुके नई हकूमत आ रही है क्या कोई अमन का हम उमीद रखें उमीद की किरन कोई नजर आती है भरत की अलेक्शन की बात करें तो पूरे इंटरनेट पे एक सेंसेशन चाहिए दरोव राठी भाई इतने बड़े दैशतगर्द को मुदी ने कैसे अज़ाद छोड़ी रखा इसके खांदान को नहीं पकड़ा इसके किसी जानने वाले को नहीं पकड़ा इसके किसी दोर्स को नहीं पकड़ा पास मजॉरिटी नहीं आई ये है क्रिडिबिलिटी इसे बोलते हैं कि दुनिया आपके साथ हर कीमत पे चलना चाहती है वो कहते हैं आपके साथ काम करना चाहते हैं इट मीन्स कि जो इटालियन अमबैसी है नियो डेली के अदर उन्होंने बेसिकली अपनी हकूमत को फॉरण आफिस ने प्राइम निस्टर आफिस को ये कहा कि आप मुबारत दे सकते हैं क्योंकि वो इस पॉजीशन में हैं कि वो हकूमत बना सकते हैं तो पूरे ये और पकी अदर और पूरे वेस्टन वर्ड की अदर अगर कोई पहली लीडर है जिसने पेगाम बेजा है तो वो इट किंद्र मोदे के पास सिंपल मिजॉलरिटी नहीं आई लेकिन क्योंकि उनके अलाइइंस के पास मिजॉलरिटी आ गई हुई है So that is where the credibility is यहां पे है credibility यहां पे है credibility कि अभी अभी वो जीते नहीं है मतलब वो रोने ओथ नहीं उठाया और स्री लंका के हर शक्स रे साबक सदर मजूदा सदर, पिछले सदर, आने वाले सदर मतलब उदर तबाँ political parties ने और नरेंजाम अगर आप Twitter handle देगे तो वो हर एको respond कर रहे हैं हर एको respond कर रहे हैं बुटान जो है उसके leadership ने भी रिस्पांड कर रहे हैं जिरिया आजम ने पेगाम भेज़ दिये कि जी हमें बड़ी वो जिससे कहेंगे ना खुशी है आपके जीत नहीं किये नौ जो जिस तरह फिर होता है अभी नरेंद्रा मोदी को पूरा मतलब जो जो से कहते हैं उन्होंने अपनी speech नहीं की थी नरेंद्रा मोदी ने और उन्होंने उनको ये सारे के सारे signals जो हैं वो चले गए ये चीज़ है मैं देखता हूँ इसको हम बोलते हैं credibility इसको हम बोलते हैं consistency इसको हम बोलते हैं long term relationship इसको ये चीज़ें जो आगर देखें तो फिर पता चलता है आपको जनाब के चीज़ें किस direction में जा रही है मतलब उनके पास जो हकूमत है इस वकद नरेंद्रा मोदी के पास वो हकूमत तो बना लेंगे और बन गई है वो थर्ड टाइम प्राइम मिनिस्टर है सीधा सीधा नजर आ रहा है इदर पाकिस्तान की सरकार को देख ले कि हमारे वजीर आजम साब ने हल्फ उठा लिया किसी ने मुबार्ट नहीं लेजी हकूमत जीत गई पार्टी जीत गई कोलेशन गवर्मन्ट बन गई सारी की सारी वजारतें बाढ़ गी एक किसी वेस्टरन लेडर का फून नहीं आया पाकिसान की एक वेस्टरन लेडर का मैं तो इन चीजों पर बड़ा हिरान हूँ मतलब और आम शूर कि दुनिया जो है वो पाकिसान को पाकिसान को जिस संदाज से देख रही है जिस एंगल से देख रही है मतलब हमारा यार किसी बंदे ने फून तक नहीं करके उठा है शबाद शरीफ को शबाद शरीफ को किसी ने फून तक नहीं किया इसको क्या कहेंगे आप इसको आइसलेशन कहेंगे इसको डिपलोमाटिक आइसलेशन कहेंगे क्या कहेंगे आप मेरे पाकिस्तानियों दरू राठी की हमतारीफ तो बड़ी कर रहे हैं कि उसने बड़ा मुदी को टकर दी बड़ी बातें की इनके आपको पता है कि अगर वो पाकिस्तान में होता तो इस कुरसी पे बैठा होता ये वो जादूई कुरसी है जिस पर इसने बैठा होना था और इसने प्रेस कॉंफर्स करनी थी और तोबा करनी थी और अगर ये मुलक से बाहर होता तो इसके माँ बाप मैंसे किसी को उठा लेते इसकी भेन मैंसे किसी को उठा लेते इसके भाईयों मैंसे किसी को उठा लेते इसके रिश्दारों को उठा लेते और इससे तोबा करवाते इसका अकाउंट डिलीट करवाते ये भारत कैसा मुलक है यार इंको समझ ही नहीं है ये इंतहा पसंद मुलक है हमारा दुश्मन मुलक है इनको पता ही ये लोगों से डील कैसे करना है सोचल मीडिया तो देशतगर्द है और भाई इतने बड़े देशतगर्द को मुदी ने कैसे अजाद छोड़ी रखा इसके खांदान को नहीं पकड़ा, इसके किसी जानने वाले को नहीं पकड़ा, इसके किसी दोर्स को नहीं पकड़ा बरतानिया में होता, अमरीका में होता, कैनेडा में होता, मैं इसको अब तक मार चुके होते, किसी नेर के पास इसकी लाश पड़ी होती, पाकिस्तानी होते तो, ये कैसा मुलक है यार, कि ये अपने सबसे ताकतवार हुकमरान के मकाबले में बोलता रहा, जिसके इंतहा परदान मंत्री देश के प्रती क्या करना चाहते हैं आने वाले पांच सल में और हम लोग क्या करना चाहते हैं भारत नेक्स फाइएर भारत बेस्ट इंधियन रेलवे सिस्टम भारत बुलिट वन्देट ट्रें एन्हांस करेंगे भारत सोलर पावर पूरे भारत में भारत सेमी कंड़क्टर हाईडरोज्जन मेशन जो अपकामिंग है हमारा भारत बेस्ट वाटर्वेस किसी को दिककत भारत बेस्ट डिफेंस एक्सपर्ट एक्सपोर्ट। भारत युवाओं की शक्ति, भारत बेस्ट स्पेस सेक्टर, भारत बेस्ट सोलर पावर, भारत बेस्ट एवी मैनुफाक्ट्रिंग। यह है वो कारिय जो मोदी जी करेंगे अब जैसे ही हमारा कमपैनिंग खतम हुआ था वैसे ही बहुत हाइव अबेला विपक्षियों ने मचाया कि मोदी जी क्यों चले गए स्वामी विवेका नंजी के प्राथना में और वो मौन वरत में क्यों बैठ गए वो रॉक माउंटें क्यों चले गए अरे जहां एक तरफ विपक्षी दल के राहुल बाबा और कई ऐसे नेता जो विपक्षी दल के बैंककॉक के टिकट करवा रहे थे वहीं पर हमारे भारत के परधान मंतरी मोदी जी रॉक माउंटें स्वामी विवेका नंजी के पास चले गए और कन्या कुम मंतरी का था सागर माला श्री लंका और भारत की कानेक्टिविटी को स्ट्रॉंग करना और बहुत नॉर्मलाइज करना और वहां से उन्होंने उसका शुरुआत कर दिया